नमस्कार, InKhabar dot com में आपका स्वागत है। मैं हूं हृदयेश वर्मा और आपसे हम बात करने के लिए इस समय मौजूद हैं बिहार पर। बिहार में भाजपा अध्यक्ष अमित शाह भाजपा और नीतीश कुमार के वापस हाथ मिलाने के बाद पहली बार गए हैं। नीतीश और भाजपा की दोबारा जो सरकार बनी है बिहार में 2017 में, जब नीतीश ने लालू का साथ छोड़ दिया, आरजेडी के साथ महागठबंधन तोड़ लिया, उसके बाद भाजपा अध्यक्ष अमित शाह का यह पहला बिहार दौरा है, जो ठीक अगले साल लोकसभा चुनाव जो होने हैं, तब मुश्किल से जुलाई है, पाँच महीने इधर और तीन महीने आगे, मतलब आठ महीने बाद जो चुनाव होने हैं उसको लेके अभी एक महीने से ये चल रहा है कि नीतीश लालू के साथ फिर वापस जाने की कोशिश में है, कांग्रेस के साथ बात चल रही है, कांग्रेस लालू पर दबाव डाल रही है कि आप नीतीश को वापस लाओ साथ में। नीतीश लालू के घर में नीतीश का विरोध चल रहा है, एक बेटे ने घर के बाहर लगा दिया नीतीश चाचा नो एंट्री का बोर्ड, लालू कह रहे हैं कि नहीं नीतीश को हम वापस नहीं लेंगे, तेजस्वी कह रहे हैं हम नीतीश को वापस नहीं लेंगे, लेकिन कांग्रेस का दबाव है। इस सारे माहौल के बीच लोगों को लग रहा था कि नीतीश कुमार डगरा के बैगन हो गए। डगरा का बैगन आप समझते होंगे अगर आप बिहार यूपी के लोग हैं, ना इधर के रहे ना उधर के रहे, ना घर के रहे ना घाट के रहे, लेकिन ऐसा नहीं है। लोगों को अब लग रहा है कि नीतीश कुमार मास्टर स्ट्रोक पोजीशन पे खड़े हैं, जहां कांग्रेस भी उनको देख रही है, जहां भाजपा भी उनको देख रही है। और इसी माहौल, इसी राजनीतिक उहापोह के बीच नीतीश कुमार क्या करने वाले हैं, इस उहापोह के बीच भाजपा अध्यक्ष अमित शाह का बिहार दौरा काफ़ी महत्वपूर्ण हो गया है। आ, हम अमित शाह के उस मास्टर स्ट्रोक पर आए जिसके साथ वो बिहार गए हैं और जिसके बाद लालू कांग्रेस सब चारों खाने चित हो जाएंगे। जब वो वहाँ से लौटेंगे और जब इन सीटों पे सहमति की बात सामने आएगी तो वो क्या हो सकता है, उसका एक झलक औपचारिक रूप से इसका ऐलान नीतीश करेंगे, अमित शाह करेंगे या एनडीए के नेता करेंगे, और हो सकता है हम जो आपको बता रहे हैं वो गलत भी साबित हो जाए, लेकिन इसकी बहुत ज़्यादा तेज चर्चा है कि अमित शाह एक बड़े मास्टर प्लान के साथ गए हैं और वो मास्टर प्लान लालू के कांग्रेस के महागठबंधन से भी बहुत बड़ा गठबंधन बनाने का है। लालू और कांग्रेस का अगर महागठबंधन है तो अमित शाह वहाँ महा महागठबंधन बनाने गए हैं, जिस महागठबंधन में इतने नेता हैं, एकदम बिल्कुल रेनबो अलायंस जिसको कहते हैं, जैसे इन्होंने नॉर्थ ईस्ट में रेनबो अलायंस करके राज्य निकाले, उसी तरह का एक रेनबो अलायंस बना के बिहार में लड़ने जा रहे हैं। और इनका प्लान वो है कि हम लोकसभा की 40 में से ज़्यादातर सीटें फिर से वापस जीत के आएँ और लालू और कांग्रेस जहां हैं उनको वहीं रहने दें या उससे नीचे ढकेलें या उनकी बढ़त को बिल्कुल रोक दें और लोकसभा में एनडीए की बढ़त बनी रहे, मजबूत बनी रहे। इससे पहले हम ये एक बताएं आपको अमित शाह का प्लान, इससे पहले ये बताऊं आपको कि नीतीश कुमार ये सारे जो जोड़ तोड़ है ना वो जून जुलाई में ही करते हैं। अगर आपको बहुत याद ना हो तो मैं आपको याद दिलाऊं कि 2010, 2010 का वो साल था जब भाजपा के राष्ट्रीय नेता पटना में मौजूद थे, राष्ट्रीय कार्य समिति की बैठक चल रही थी और नीतीश कुमार ने न्योता दिया था सबको अपने घर डिनर करने का, और वो जून का महीना था। नीतीश कुमार ने आखिरी समय में वो डिनर कैंसिल कर दिया क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ, उस समय के गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ हाथ मिलाती हुई तस्वीरें पटना और बिहार के अखबारों में विज्ञापन के तौर पे छप गई थी, जिसका नीतीश कुमार ने बुरा मान लिया क्योंकि वो अपने सेकुलर इमेज छवि लेके बहुत चिंतित थे। तो उन्होंने वो डिनर कैंसिल कर दिया और वो 2010 में जो डिनर कैंसिल हुआ उसके बाद भाजपा और कांग्रेस के बीच जो भाजपा और नीतीश कुमार की पार्टी के बीच जो मतभेद शुरू हुए वो संभालते संभालते अंततः 17 साल लंबे गठबंधन के बाद 2013 में दोनों का अलायंस टूट गया और वो महीना था जुलाई। पहले जून में डिनर कैंसिल हुआ 2010 में, जुलाई में अलायंस टूटा 2013 में। नीतीश कुमार की जो तबीयत बिगड़ती है वो जून और जुलाई में बिगड़ती है, जो उनका मन बदलता है वो जून और जुलाई में बदलता है। 2010 में उन्होंने बीजेपी नेताओं के लिए डिनर रखा लेकिन कैंसिल कर दिया क्योंकि मोदी जी के साथ उनका एक हाथ मिला था, वो ऐड बिहार में छप गया जो उनको अच्छा नहीं लगा, सेकुलर इमेज उनको बनाए रखना है। फिर 2013 में जुलाई में वो भाजपा के साथ अलायंस तोड़ते हैं जो 17 साल पुराना अलायंस है, और फिर वो लालू यादव के करीब पहुंचते हैं और लालू यादव के साथ मिलकर अगला लोकसभा चुनाव लड़ते हैं, जिसमें एक तरह से बिल्कुल सफाया हो जाता है उनका। फिर 2017 में वो जुलाई में ही लालू का साथ भी छोड़ते हैं, जो महागठबंधन लालू कांग्रेस और इनका था उसको ये छोड़ के जुलाई में 2017 में, तो जून जुलाई नीतीश कुमार का पसंदीदा महीना है ये सारे जोड़ तोड़ उलट पुलट करने का। तो बड़ी ये तेज़ हवा उड़ी कि अब नीतीश कुमार का फिर से तबीयत बिगड़ रहा है और वो बीच में कुछ दिन बीमार थे, जब लालू मुंबई में इलाज कराते उसी समय उनकी भी तबीयत खराब थी और वो पटना में कार्यक्रमों को उन्होंने थोड़ा कम कर दिया था, बाहर कम जा रहे थे, तो लोगों को लगा कि नीतीश की फिर से तबीयत खराब हुई और वो महीना जून जुलाई का है तो हो सकता है उनका सिर्फ तबीयत खराब ना हो, उनका मन मिजाज भी खराब हो, और मन मिजाज खराब होगा तो नीतीश कुमार कुछ भी कर सकते हैं। और जो माहौल उनकी पार्टी के नंबर टू नंबर थ्री के नेताओं ने और प्रवक्ताओं ने बना रखा था कि हम तो बड़े भाई हैं, बिहार में हम हमेशा बड़े भाई रहे और बड़े भाई ही रहेंगे, हम ज़्यादा सीटों पर लड़ेंगे। अमित शाह पटना पहुंच चुके हैं। जिस भाजपा के नेता, जिन भाजपा नेताओं का नीतीश कुमार ने 2010 में न्योता दे के पत्तल खींच लिया था, डिनर कैंसिल कर दिया था, उस पार्टी के अध्यक्ष के साथ नीतीश कुमार ने सुबह में नाश्ता किया है और रात में डिनर भी करेंगे। अमित शाह का जो पटना में प्रोग्राम है उसका पहला प्रोग्राम ही एयरपोर्ट से उतर के वो राजकीय अतिथिशाला स्टेट गेस्ट हाउस में गए, जहां उन्होंने नीतीश कुमार के साथ नाश्ता किया और रात में वो नीतीश कुमार के घर पर मुख्यमंत्री के आवास पर एक अन्य मार्ग पर डिनर करेंगे। सुबह के नाश्ते और रात के डिनर के बीच भाजपा अध्यक्ष पूरे दिन पार्टी के अलग अलग डिपार्टमेंट्स में लोकसभा चुनाव की तैयारियों की प्लानिंग कर रहे होंगे और जब रात में वो वापस मिलेंगे तो एक मोटी मोटी सहमति डिनर के टेबल पे बन जाएगी कि अगले लोकसभा चुनाव में वो कौन कितनी सीटों पे लड़ेगा। लेकिन भाजपा अध्यक्ष जिस मास्टर प्लान के साथ गए हैं, जिसको हम कह रहे हैं महागठबंधन से भी बड़ा महागठबंधन बनाने का प्लान, जिससे लालू यादव चारों खाने चित हो सकते हैं बिहार में और कांग्रेस और लालू यादव जहां हैं वहीं रह जाएंगे, उससे नीचे जा सकते हैं। वो प्लान ये है कि अमित शाह और नीतीश कुमार दोनों 20-20 सीट पे लड़ेंगे।
बिहार में 40 लोकसभा की सीटें हैं, 20 सीट जेडीयू को मिलेगी यानी नीतीश कुमार को मिलेगी और 20 सीट भाजपा को मिलेगी। तो फिर कहेंगे ये बाकी लोग कहाँ जाएंगे, रामविलास पासवान, लोजपा। तो इसमें जो अमित शाह का प्लान है वो ये है कि वो 20 सीट जो नीतीश को देंगे उसमें रामविलास पासवान और उपेंद्र कुशवाहा, लोज, लोक, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास पासवान की, जिनके इस समय छः एमपी हैं, तीन एमपी वाले उपेंद्र कुशवाहा जिनकी पार्टी का नाम राष्ट्रीय लोक समता पार्टी है, रालोसपा छोटे नाम में लोग बोलते हैं, इन दो लोगों को अपने 20 सीट में ये एडजस्ट करेंगे। भाजपा जो 20 सीट लेगी उसमें वो पप्पू यादव को एडजस्ट करेगी, वो अरुण कुमार को एडजस्ट करेगी, वो मुकेश सहनी को एडजस्ट करेगी। आप मुकेश सहनी को नहीं जानते होंगे, पप्पू यादव और अरुण कुमार को, पप्पू यादव को आप जानते होंगे, अरुण कुमार और मुकेश सहनी को आप नहीं जानते होंगे, लेकिन मुकेश सहनी मल्लाह नेता हैं, उनको सन ऑफ मल्लाह के नाम से बिहार में जाना जाता है। मुंबई में इनका बॉलीवुड में प्रोडक्शन का काम है, ये फिल्म के सेटअप्स बनाते हैं और करोड़ों रुपए इन्होंने कमाए हैं। और इनकी राजनीतिक महत्वाकांक्षा है कि ये दरभंगा के आसपास से चुनाव लड़े। दरभंगा लोकसभा सीट से समय भाजपा के सांसद हैं कीर्ति आज़ाद, जो पार्टी से नाखुश हैं, पार्टी में बिल्कुल अलग थलग पड़े हुए हैं। तो ये मान के आप चल सकते हैं कि दरभंगा की सीट से कीर्ति आज़ाद को दोबारा टिकट तो मिलने से रहा। तो इस हालात में मुकेश सहनी एक उस तरफ हैं। पप्पू यादव का पूरे पूर्वांचल में, आपको अगर 2014 का लोकसभा चुनाव का नतीजा याद हो तो भाजपा पूरे बिहार में सिर्फ एक बेल्ट में हारी थी, उस बेल्ट का नाम था पूर्व पूर्वांचल, भाजपा बिहार का पूर्वांचल, जिसमें पूर्णिया, अररिया, किशनगंज, भागलपुर तक के इलाके हैं जहां पप्पू यादव का प्रभाव है। वो पूरा इलाका पप्पू यादव के प्रभाव में है। एक सीट से पप्पू यादव जीते, एक सीट से उनकी पत्नी जीती, पत्नी कांग्रेस से रंजीता रंजन जीती। तो पप्पू यादव को साध के लगभग पूर्वांचल के जो वो पाँच छः जिले हैं उनको भाजपा टैकल करना चाहती है। अरुण कुमार जहानाबाद से आते हैं, भूमिहार नेता हैं, शिक्षकों के नेता रहे हैं, रालोसपा में थे, लेकिन अपनी पार्टी में उनके उपेंद्र कुशवाहा से मतभेद हो गए तो रालोसपा से वो थोड़ा साइड हो चुके हैं। तो अरुण कुमार है। अब भाजपा जो बीस सीट लेगी उसमें वो अरुण कुमार को एडजस्ट करेगी, वो पप्पू यादव को एडजस्ट करेगी, वो मुकेश सहनी को एडजस्ट करेगी। नीतीश को जो बीस सीट मिलेंगे उसमें वो रामविलास को एडजस्ट करेंगे, वो उपेंद्र कुशवाहा को एडजस्ट करेंगे। तो कहने के लिए होगा कि दोनों को बराबर सीट मिला, दोनों बड़े भाई बराबर भाई रह गए। भाजपा के पास भी बीस, हमारे पास नीतीश कुमार के पास भी बीस, और जो गठबंधन के बाकी नेता हैं, जो सेकेंड लेयर के नेता हैं, थर्ड लेयर के नेता हैं, उनको ये दोनों अपने अपने हिस्से में एडजस्ट कर लेंगे। और जो ये एक बड़ा गठबंधन बनेगा, जिस गठबंधन में भाजपा, अमित शाह, नरेंद्र मोदी, सुशील मोदी, उनके बाद नीतीश कुमार, फिर पप्पू यादव, अरुण कुमार, मुकेश सहनी, ये सब लोग होंगे। अगर इसको जातिवार आप समझ समझेंगे तो बिहार में जो लालू ने कांग्रेस के साथ मिलकर एक जातीय समीकरण खड़ा किया है, जिसमें मुस्लिम, यादव और थोड़े बहुत अति पिछड़े और छिटपुट महादलित वोट जीतन राम मांझी की वजह से मिल सकता है उनको, उसके मुकाबले अमित शाह का जो ये मास्टर प्लान है, मेगा प्लान है, महागठबंधन से भी बड़ा महागठबंधन बना के चुनाव में उतरने का जो प्लान है, वो बहुत मारक साबित होगा और उसकी काट ना लालू यादव के पास होगी ना कांग्रेस के पास होगी। लेकिन नीतीश कुमार क्या इस प्लान को एक्सेप्ट करेंगे? क्या वो अपने 20 सीट में रामविलास पासवान को और अपने ही पुराने सहयोगी और आज की तारीख में उनके सामने खड़े उपेंद्र कुशवाहा को एडजस्ट करेंगे? ये सब एक बड़ा सवाल है। और राजनीति जो है वो संभावनाओं का खेल है, कंट्राडिक्शंस को मैनेज करने का नाम राजनीति है। तो उपेंद्र कुशवाहा नीतीश कुमार के बीच में मतभेद हो सकते हैं, लेकिन उसको सुलझाने का नाम ही राजनीति है। और जब बिहार में राजनीति के आज के चाणक्य माने जाने अमित शाह बैठे हुए हैं तो सब कुछ संभव है, सब कुछ सुलझ सकता है। लेकिन ये सुलझ चुका या नहीं सुलझ चुका, इसका ऐलान या इसका संकेत नीतीश कुमार देंगे या अमित शाह देंगे, इनके अलावा कोई नहीं देगा। इसलिए इन दोनों के प्रेस कॉन्फ्रेंस का इंतजार करना चाहिए। अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस ये दोनों नहीं करते हैं तो इन दोनों के सूत्रों के हवाले से जब खबरें बाहर आएंगी कल परसों, तो आपको पता चलेगा कि क्या सहमति बनी और क्या नहीं बनी है। आप हमारे साथ बने रहिए और आप हमारे जो InKhabar channel है इसको सब्सक्राइब करें। जो बेल बटन आपको दिख रहा है इसको घंटी बजा के आप ऑन कर लें, ताकि आपको हमारे चैनल पे आ रही हर ब्रेकिंग खबर, अच्छी खबर, इंटरेस्टिंग खबर लगातार आप तक पहुंचती रहे। Thank you.